बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूं सैयद ज़मीर हसन ज़मीर कैटल फार्म की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। तो मालूमाती वीडियो हासिल करने के लिए हमारे साथ राब्ते में रहिए। तो पिछली वीडियो में भी आपके साथ बात कर रहा था हीफर फार्मिंग की। अगर आपने हीफर फार्मिंग करनी है तो ये मिक्स फार्मिंग का ट्रेंड हमने लोगों के सामने पेश किया है कि आप मिक्स फार्मिंग करें। मिक्स फार्मिंग के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। जिसका ट्रेंड चल रहा था वही फार्मिंग स्टार्ट कर दें। तो आपने जो कुर्बानी वाली फार्मिंग है बड़े आराम से स्टार्ट करनी होती है, आस्ता आस्ता उसको आखिरी तक ले जाना होता है और उसमें बहुत ज़्यादा अपने महंगे अज्जा नहीं डालने होते। अगर आप महंगे अज्जा डालेंगे तो आपका बहुत ज़्यादा लॉस भी होगा। तो आपने परचेजिंग में बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है। जब आप परचेजिंग का ख्याल करेंगे तो ये साबर बछड़ों की रात की तैयारी अभी कर रहा है, ये सारा चारा वगैरह डाल रहा है ताकि जब शाम का वक्त आए तो हम यही चारा जो है ना वो बछड़ों को डाल देंगे और उनको बांध देंगे, वो आराम से खाते रहेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा उनकी सेहत भी बढ़ती है। तो आपने जो भी चारा डालना है उसको टीएमआर की शक्ल भी दे दें। तो हीफर की बात कर रहे थे, तो अगर आपने पूरा प्लान हमारे साथ डिस्कस करना है, आपने आपको चेन सिस्टम प्लान बना के देंगे हीफर फार्मिंग का। अगर आप चेन वाइज हीफर फार्मिंग करेंगे, साल में पच्चीस से तीस बछड़ियाँ आपने हर साल सेल करनी है, इंशाअल्लाह ताला आपको मज़ा आएगा और ये बहुत अच्छा बिज़नेस है। तो हीफर फार्मिंग का जब आप बिज़नेस करेंगे तो उसमें आपको फ़ायदा भी होगा और आप हमारे मशवरे से इस पर काम करते जाएं। जब आप हीफर फार्मिंग करेंगे उसमें पच्चीस बछड़ियाँ डालनी है, सेवेंटी थाउजेंड की फ़ी बछड़ी आपकी आएगी। तो जब वो प्रेग्नेंट हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला पौने तीन लाख तीन लाख की वो गाय बनेगी और वो सेल भी होगी। अगर आप सोने वाले जानवर सेल करेंगे तो उससे भी ज़्यादा उसकी बड़ी कीमत अच्छी हो जाएगी। तो जब वो सो जाएंगे, अगर उसके अलावा आप बेचेंगे तो इंशाअल्लाह पौने तीन लाख ढाई लाख की वो बछड़ी सेल होती है। जो अस्सी क्रॉस ब्रीड होती है वो इसी तरह सेल होती है। तो हम एक आइडिया इसी तरह का ये शेयर करेंगे जिसमें आपको काफ़ी बचत हो। तो हीफर फार्मिंग को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए कोई महंगा चारा नहीं डालना, सस्ता चारा डालना ताकि उसकी कॉस्ट ज़्यादा ना बढ़ जाए। जब आप इस तरह का ये आइडिया लेकर काम करेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको हम इसको प्रॉपर साथ साथ गाइडेंस भी करते जाएंगे। अगर कोई बंदा हमारे साथ बछड़ियाँ लेना चाहता है हमारे साथ राब्ता करे तो हमें टोकन दे, हम आपको बछड़ियाँ भी प्रोवाइड करेंगे। टोकन के ऊपर हम आपको अपने फ़ी बछड़ी का दस हज़ार टोकन देना है हमें, तो हम पच्चीस बछड़ियाँ जो है ना वो आपके लिए ख़रीद कर देंगे। तो एक टाइम में कम से कम हम आपको दस बछड़ियाँ ख़रीद कर दे सकते हैं। तो हमारे साथ राब्ते में रहकर आप अच्छा काम करें, बिज़नेस करें और इसको डेयरी फार्मिंग भी करें। अगर आपने शहरों के पास रहते हैं जहाँ चारे की मुश्किल होती है तो टी टी एम आर की शक्ल भी दें। क्योंकि टी एम आर ऐसा सस्ता चारा होता है जो जानवरों के लिए बहुत बेहतर होता है। इस लिए आप इसको पर अमल करके अपनी फ़ार्मिंग को बेहतर करना है। हीफर फ़ार्मिंग का प्लान जो हम आपके साथ डिस्कस करते जाएँगे तो इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में जा दीजिएगा। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।